पिछले वीडियो में हमने स्क्रैच सॉफ्टवेयर का यूज़ करके एक छोटी सी एनिमेटेड कहानी बनाना शुरू किया। इस कहानी में हमारे पास बैकग्राउंड में ये फॉरेस्ट का बैकग्राउंड था और दो स्प्राइट थे, एक बटरफ्लाई और एक डॉग। और हमारी कहानी कुछ ऐसी थी कि बटरफ्लाई कहती है नमस्ते, डॉग कहता है hello how are you, butterfly कहती है मौसम सुहावना है, डॉग कहता है हाँ बिल्कुल मस्त मौसम है, और फिर बटरफ्लाई कहती है वॉक पर चलोगे क्या। ये कहानी बनाने के लिए हमने वेट नाम का प्रोग्रामिंग ब्लॉक इसका इस्तेमाल किया था। इस वीडियो में हम देखते हैं कुछ और sprites डाल के इस कहानी का जो हमारा इंटरफेस है इसको हम कैसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग बना सकते हैं। तो हम कोई और नया स्प्राइट ढूंढते हैं। तो हम स्प्राइट में चूज़ स्प्राइट पे जाके फ़िलहाल हम लाइब्रेरी से ही ऐड कर रहे हैं, कोई नया अपना स्प्राइट नहीं लोड कर रहे हैं। तो एनिमल्स पे जाके कोई रेलेवेंट स्प्राइट देख लेते हैं। जैसे फॉरेस्ट के बैकग्राउंड में let's say ये हमारा स्नेक का स्प्राइट है। तो स्नेक ये बहुत बड़ा है तो हम इसका साइज़ छोटा कर सकते हैं। तो हम यहाँ जाके कहते हैं थर्टी परसेंट, थोड़ा छोटा हो गया, मे बी फिफ्टी परसेंट। तो फिफ्टी परसेंट का हमारा स्नेक है। और हम चाहते क्या हैं कि ये जो स्नेक है, ये जब ये हमारी कहानी चल रही है तो ये स्नेक हमारे बैकग्राउंड में धीरे-धीरे आगे बढ़ता रहे। तो स्नेक आगे बढ़ाने के दो चार तरीके हैं। तो सबसे पहला तरीका है कि हम Motion पे जाते हैं। हमने अपना स्प्राइट स्नेक चुना हुआ है, कोड चुना हुआ है। Motion पे जाके अगर हम मूव टेन स्टेप्स कहते हैं तो जितनी बार हम दबाएंगे उतनी बार हमारा स्नेक जो है वो दस कदम आगे बढ़ता है। तो एक तरीका ये है स्नेक को move कराने का। या एक और तरीका है कि अगर हम कहते हैं कि स्नेक जो है जब हमारा कहानी शुरू हो रही है तो जो ये हमारा स्टेज है स्क्रैच में, इसमें आपने गणित में पढ़ा होगा कि ये हमारी वाई एक्सिस है और ये हमारी एक्स एक्सिस है। और मैं स्नेक को जहाँ पर भी move करता हूँ उसकी एक्स वाई कोऑर्डिनेट्स यहाँ नीचे हमें नज़र आ जाते हैं कि एक्स जो है वो minus one eighty four, Y minus one twenty two. मैं स्नेक को थोड़ा आगे बढ़ाता हूँ तो एक्स की वैल्यू चेंज हो गई माइनस वन फिफ्टी सेवन। तो हम इस एक्स वाई कोऑर्डिनेट्स का भी यूज़ कर सकते हैं। तो हम कहते हैं कि जब हमारी कहानी शुरू होगी तो मान लीजिए मान लीजिए स्नेक हमारा यहाँ था, तो जब भी मैं स्नेक को हिलाता हूँ मेरे Motion में यहाँ पर एक ब्लॉक है गो टू एक्स वाई। तो अभी जो एक्स वाई की पोजीशन है minus two forty Y minus one thirty, वही यहाँ पर भी है X minus two forty Y minus one thirty. और अगर मैं इसको बदलता हूँ तो यहाँ पर ये वैल्यू अपने आप बदल जाती है।
तो हम क्या चाहते हैं कि हम कह रहे हैं प्रोग्राम से कि जब हमारा ये एनिमेशन शुरू होगी तो शुरुआत होगी स्नेक की इन कोऑर्डिनेट से, x की वैल्यू माइनस टू फोर्टी फाइव और y की वैल्यू माइनस वन थर्टी टू। और कंप्यूटर को ये निर्देश देने के लिए कि ये कमांड कब एग्जीक्यूट करो, हम कह रहे हैं वही इवेंट पे जाके कि when the green flag is clicked. तो हम कह रहे हैं कि जब भी ग्रीन फ्लैग क्लिक होगा स्नेक को इस एक्स और वाई इस पोजीशन पे ले आना। फिर हम कह रहे हैं कि जब ये यहाँ आ जाएगा तो हम Motion में जाके हम ग्लाइड का इस्तेमाल करेंगे। तो अभी ग्लाइड की वही एक्स वाई कोऑर्डिनेट्स वही दिखा रहा है minus two forty five minus one thirty two. पर जब मैं स्नेक को मूव कर रहा हूँ, क्योंकि मैं बताना चाहता हूँ प्रोग्राम को कि जब स्नेक मूव हो जाए तो किस पोजीशन पे आए, तो मैं कह रहा हूँ तब इस पोजीशन पे आए और ये एक्स वाई की जो वैल्यू है ये अपने आप अपडेट हो गई है 189 एंड माइनस वन ट्वेंटी सेवन। तो अगर अब मैं इसको यहाँ डालता हूँ और ग्रीन बटन दबाता हूँ तो मेरा जो स्नेक है वो ग्लाइड कर रहा है, जो भी शुरू के हमारे एक्स एंड वाई कोऑर्डिनेट्स थे वहाँ से लेकर जो भी हमने नया डिफाइन किया। अब ये बहुत फास्ट ग्लाइड कर गया तो इसको हमें स्लो करना है, तो हम यहाँ जाके इसको बदल सकते हैं। अगर काफ़ी स्लो करना है तो जैसे मैं टेन सेकेंड्स में कह रहा हूँ कि ग्लाइड करना, और फिर अगर मैं ये दबा रहा हूँ तो मेरा जो स्नेक है वो धीरे धीरे ग्लाइड कर रहा है। तो मूव या ग्लाइड ये दो तरीके हैं हमारे को कोई भी स्प्राइट में मूवमेंट लाने के लिए। पर स्क्रैच इसके आगे इसी एनिमेशन को और इंटरेस्टिंग ऑप्शंस हमें देता है। तो अगर हमने ये स्नेक को सिलेक्ट किया हुआ है और हम जाते हैं कॉस्ट्यूम्स पे, तो यहाँ पे स्नेक की तीन कॉस्ट्यूम हैं। एक जो हमने अभी यूज़ करी और दूसरी ये स्नेक बी जिसमें ये स्नेक फ्लैटेंड आउट है, और ये स्नेक सी जहाँ ये स्नेक कॉइल्ड अप पड़ा हुआ है। तो अगर आप देखो कि अगर मैं ए और बी और ए और बी बार बार दबाता हूँ तो ये हमारे को ऐसा लगता है कि स्नेक का मूवमेंट ऐसे ही होता है कि वो अपने को पहले आ, सिकुड़ता है, फिर अपने को स्ट्रेच करता है, फिर सिकुड़ता है, फिर स्ट्रेच करता है। तो हम ये जो दो अलग-अलग कॉस्ट्यूम्स हैं इनका यूज़ करके अपनी एनिमेशन को और भी रियलिस्टिक बना सकते हैं। तो अगर हम वापस कोड पे जाते हैं तो हम कह रहे हैं कि जब ग्रीन फ्लैग क्लिक होगा तो हाँ एक्स और वाई की तो यही वैल्यू है, पर अब हम ग्लाइड करने के बदले हम मूव वाला स्टेप यूज़ करेंगे। और हम चाहते क्या हैं कि ये स्नेक की जो आ, जितनी बार ये मूव हो, एक बार ये स्ट्रेच हो, फिर ये श्रिंक हो, फिर स्ट्रेच हो, फिर कर्ल अप हो, फिर स्ट्रेच हो, इस तरीके से। तो ये हमें लुक्स पे मिलता है और लुक्स में वो हमें कह रहा है स्विच कॉस्ट्यूम। तो हम कह रहे हैं कि जब शुरू करोगे तब तो ए कॉस्ट्यूम से शुरू करना, पर फिर जो है ए costume से शुरू करना, फिर दस मूव करना और फिर यहाँ से आके हमने कहा स्नेक बी पोजीशन करना। तो अगर मैं इसको एग्जीक्यूट करता हूँ तो ये अब हम चाहते क्या है कि ये चीज़ जो है ये बार बार रिपीट होती रहे। तो जो अगर हमारे को एक सेट ऑफ कमांड्स है जिसको हमें बार बार रिपीट करना है तो वो हमें कंट्रोल में मिलती है। और मान लिया जाए हम कहते हैं control ten sorry repeat ten times, तो अगर अब मैं इसे दबाता हूँ तो ये मूव हो रहा है, ये जो costume है ये बदल रही है, पर ये इतनी फास्ट बदल रही है क्योंकि कंप्यूटर जो है वो एग्जीक्यूट बहुत इंस्ट्रक्शंस को इतना फास्ट एग्जीक्यूट कर सकता है कि हमें दिखाई भी नहीं देगा। तो हमें क्योंकि देखना है तो इसके लिए हमें वापस कंट्रोल में जाके ही इसको कहना पड़ता है कि switch switch costume, then maybe wait for point five seconds and then move ten steps, switch costume, wait for point five seconds. अगर अब मैं इसे रिपीट करता हूँ तो मेरा जो स्नेक है वो बढ़ रहा है, बट अभी ये आगे बढ़ रहा है बट बहुत धीरे धीरे, क्योंकि टेन बहुत कम है तो मैं इसको थोड़ा ज़्यादा कर देता हूँ, मे बी ट्वेंटी कर देता हूँ। तो ट्वेंटी मैं करता हूँ तो मे बी और ज़्यादा फोर्टी कर देते हैं। तो अब अगर मैं इन इंस्ट्रक्शंस को जोड़ देता हूँ तो हम ग्रीन फ्लैग प्रेस करेंगे, स्नेक की वैल्यू एस्टैब्लिश हुई और उसके बाद वो अपनी costume को बार बार बदलते हुए हर बार जो है चालीस कदम आगे बढ़ रहा है। और ये पूरा जो इंस्ट्रक्शन है ये हम दस बार रिपीट कर रहे हैं, यानी हम दस बार कह रहे हैं कि costume ए से शुरू करना, पाँच सेकंड रुकना, फिर चालीस कदम आगे बढ़ना, फिर सेकंड costume बी में शिफ्ट होना, फिर जो है ज़ीरो पॉइंट फाइव सेकेंड्स रुकना और इसको रिपीट करना। तो यहाँ आप ये देखिए कि समझने वाली बात यह है कि जब हमने ग्रीन फ्लैग क्लिक किया टू स्टार्ट द इंस्ट्रक्शन, उसके बाद हमने एस्टैब्लिश कर दिया कि शुरुआत की X and Y position snake की क्या है, और उसके बाद जो बाकी इंस्ट्रक्शन थी वो हमने इस लूप के अंदर डाल दी। अब हम, हमने देखा था कि स्नेक की एक्चुअली अगर आप costume में देखोगे तो एक थर्ड भी पोजीशन है जिसमें वो अच्छी तरीके से कॉइल्ड अप पड़ा हुआ है। तो हम ये भी यूज़ कर सकते हैं और हम कह सकते हैं कि जब सब ये ख़त्म हो जाए और स्नेक यहाँ पहुँच जाए तो हम लुक्स में जाके स्विच costume टू सी कर देते हैं। और अगर अब हम इसको चलाएंगे तो स्नेक को देखिए कि स्नेक जो है हमारा वो अपनी पोजीशन ए और बी को चेंज करते हुए चालीस कदम आगे बढ़ रहा है। दस बार इंस्ट्रक्शन रिपीट होगी और उसके बाद वो कॉइल्ड स्टेट में आके बैठ गया। तो ये हमने एक एलिमेंट ऐड किया और उसमें थोड़ा Motion डाला ताकि जो हमारी एनिमेटेड स्टोरी है वो ज़्यादा रोचक हमारे को नज़र आए। अगले वीडियो में इसी चीज़ को थोड़ा और गहराई से देखते हैं।